क्या आप अपने बालों को लंबा, काला और घना और सुंदर बनाना चाहते हैं? तो परफेक्टली आपने लैंड किया है इस वीडियो पे दोस्तों। आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा नेचुरल सा तरीका जिससे कि आप अपने बालों को लंबा, काला और घना बना सकते हैं। Welcome back to my channel friends, my channel name is Mumbaikar Bindu. मैं अपने चैनल पे hair care, skin care, wellness ऐसे बहुत सारे वीडियोस आप लोगों के साथ में शेयर करते रहती हूँ। तो please do subscribe my channel, like ज़रूर करिएगा, शेयर करिए इस यूज़फुल वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में। अगर आप बाज़ार जा कर के केमिकल वाली कोई डाई लगाते हैं तो प्लीज़ आप स्टॉप करिए। आप नेचुरल तरीके से आप अपने बालों को कलर कर सकते हो। मैंने ऐसे बहुत सारी वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर की है। और इसी के साथ में बाल अगर टूट रहे हैं, झड़ रहे हैं, किसी भी कारण से, बहुत सारे रीज़न होते हैं जो कि बालों का टूटना, झड़ना, ये सारी चीज़ें स्वाभाविक हो जाती है, तो आप उसे स्टॉप कर सकते हो घरेलू चीज़ों का आप यूज़ करके, ठीक है। दही लेना है आपको। यहाँ पे मैं सबसे पहला जो ले रही हूँ इंग्रेडिएंट हमारे किचन में अवेलेबल होता है दोस्तों, दही काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं। लैक्टिक जो मात्रा होती है दही के अंदर काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं, जिसकी वजह से जो हमारे बाल होते हैं ना वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं, बालों में एक नॉरिशमेंट मिलती है, बाल आपके बहुत ज़्यादा सिल्की और स्मूथ होना शुरू हो जाते हैं जैसे ही आप दही का इस्तेमाल करते हो अपने बालों पर। साथ ही साथ आपके बालों से जो डैंड्रफ की समस्या होती है वो समस्या भी आपकी धीरे धीरे सॉल्व होना शुरू हो जाती है। तो दही मैंने यहाँ पे ले लिया है, आधे कटोरी के चम्मच के तकरीबन आपको दही ले लेना है। मैं यहाँ पे ले रही हूँ भृंगराज। आपको पता है दोस्तों जो भृंगराज है ना, ये एक आयुर्वेदिक और मेडिसिनल प्रॉपर्टी से भरा हुआ है। इसके अंदर आपके बालों को काला करने की बहुत ही तेज़ी से क्षमता होती है, ऐसे गुण पाए जाते हैं इसके अंदर जिससे कि आपके ये बालों को फिर से रीग्रो करते हैं, वो भी ब्लैक हेयर में। तो यहाँ पे आपको भृंगराज हमेशा यूज़ करना है। यहाँ पे इसी के साथ में आपको रीठा का पाउडर लेना है। रीठा क्या करेगा, आपके बालों को क्लींस करेगा, बालों की सफाई करेगा, जड़ों की सफाई करेगा, जिससे कि आपके बालों पे कोई भी बैक्टीरिया नहीं पन पनपेंगे, ठीक है। अभी आपको यहाँ पे शिकाकाई, आप सदियों से शिकाकाई का इस्तेमाल करते आ रहे हैं, अगर आपने सुन भी रखा है तब भी हमारी दादी नानी जो थी शिकाकाई के बारे में काफ़ी ज़्यादा जानते थे। तो शिकाकाई से आप अपने बालों को तेज़ी से लंबा कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ ऑयल। दोस्तों आपके पास भृंगराज का ऑयल है या फिर नारियल का तेल भी है ना दोस्तों, तब भी ये चल जाएगा। आप इस रेमेडी में ज़रूर ऑयल को मिक्स करिए। अगर आप तिल का तेल या फिर सरसों का तेल यूज़ करते हैं तो और भी सोने पे सुहागा है, ठीक है दोस्तों। ये सारी जो ऑयल होते हैं हमें इसलिए मिक्स करना है ताकि ये आपके बालों में एक ना नॉरिशमेंट दे, मीन्स आपको बहुत ही अच्छा सा स्मूथ तो आपके बाल होंगे ही होंगे, साथ ही साथ बालों की जो खिलखिलाहट होती है, जो बाल एकदम से वॉल्यूमाइज हो जाते हैं ना, ये आपको ऑयल के वजह से ही देखने के लिए मिलेगा। तो बालों में एक तरह से आपको पोषण मिलेगा, प्रोटीन मिलेगा, साथ ही साथ बाल काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत हो जाते हैं। जो सफ़ेद बाल या प्रीमेच्योर ग्रेइंग हेयर की अगर मैं बात करूँ तो ये स्टॉप होना शुरू हो जाते हैं और नए बाल जो उगते हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं। आप सभी लोगों को पता है वैसे हमारे बाल टूटते रहते हैं, नए नए बाल उगते रहते हैं। यही जो कारण होता है दोस्तों, जब भी आप रेमेडी यूज़ करते हो ना, नेचुरल जो चीज़ें यूज़ करते हो, तो जो नए बाल आते हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे और हेल्दी बाल आते हैं। इस रेमेडी को 30 मिनट लगा करके छोड़ना है, उसके बाद अपने बालों को आप शैम्पू कर सकते हैं सेम डे।
और काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको देखने के लिए मिलेगा। एक बार इसे ज़रूर यूज़ करिएगा दोस्तों। वीडियो पसंद आई तो दोस्तों के साथ में लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye, have a nice day, have a great day.